गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GS CAPSULE में। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो regular exam updates, current affairs और STUDY MATERIAL के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज मैं पूरे हफ्ते का वीकली CURRENT AFFAIRS क्विज बनाऊंगा, जिसमें हम लगभग 75 प्रश्न, प्रश्न पूरे हफ्ते के डिस्कस करेंगे। तो प्लीज़ उस सेशन को आप जरूर देखिएगा, पूरे हफ्ते की तैयारी को आपकी वो कवर करेगा। चलिए देखते हैं कौन-कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं। हर अभ्यर्थी को सील बंद पैकेट में मिलेंगे प्रश्न पत्र। तो देखिए अभी तक क्या होता था, आपने देखा होगा जो एक पूरा लिफाफा आता था, एनवलप आता था, उसके अंदर आपकी बुकलेट्स रहती थी और वो एक एक करके बुकलेट्स आपको मिलती थी। अब जो वो बुकलेट्स होंगी वो भी आपकी एक अलग ट्रांसपेरेंट शीट आती है, उस पॉलीथीन के अंदर वो पैक होंगी और उस फिर पॉली, पॉली वगैरह को आप फाड़ेंगे और तब आप अपना एग्जाम करेंगे। तो ये एक थोड़ा सा नया चेंज कमीशन ने किया है। और राज्यों में भी इस तरीके से बुकलेट्स होती हैं। अगर आपने किसी और स्टेट का एग्जाम दिया हो तो वहां पर भी इस तरीके की व्यवस्था है कि बुकलेट, जो इंडिविजुअल बुकलेट्स हैं, हर बुकलेट आपकी अलग एक एनवेलप में सील रहती है। UPPSC ने लिया महत्वपूर्ण निर्णय, अभ्यर्थी अपने हाथ से खोलेंगे पैकेट, अन्य आयोगों की भर्तियों में भी इस नई व्यवस्था को लागू करने की है तैयारी। तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की भर्ती परीक्षाओं में प्रश्न पत्रों की सुरक्षा को लेकर एक नया महत्वपूर्ण बदलाव किया गया है। आयोग की सभी परीक्षाओं में हर अभ्यर्थी को सील बंद पैकेट में प्रश्न पत्र दिए जाएंगे और अभ्यर्थी सील बंद पैकेट को अपने हाथ से खोलेंगे। अन्य आयोगों और भर्ती बोर्ड में भी इसी तरीके की तैयारी करने की बात की गई है। और यहाँ पर यह भी बताया कि प्रति बंडल में कितनी कितनी कॉपीज होंगी। इससे पूर्व आयोग की परीक्षाओं में 24-24 प्रश्नों की प्रश्न पत्रों के बंडल सील पैकेट में परीक्षा केंद्रों पर भेजे जाते थे। ऐसे में बंडल की सील को नुकसान पहुंचाए बिना उसमें से एक पेपर आसानी से निकाला जा सकता था। पेपर लीक मामले में यह आशंका भी जताई गई है कि बंडल की सील को नुकसान पहुंचाए बिना उसमें से एक प्रश्न पत्र निकाला गया और बाद में वापस बंडल में रख दिया गया। तो अभी जो आर ओ आर ओ का प्रकरण आपका हुआ है उसकी ये बात कर रहे हैं। लेकिन अब ऐसा नहीं हो पाएगा क्योंकि हर बॉक्स आपका अलग-अलग होगा। पेपर अब लोहे के बॉक्सों में रखे जाएंगे और हर प्रश्न पत्र को अलग-अलग सील किया जाएगा। प्रश्न पत्रों के सील पैकेट पारदर्शी होंगे, जैसा मैंने आपको बताया, जिसमें से ऊपर केवल पहला और अंतिम प्रश्न ही दिखेगा, जिसमें सवाल आपके नहीं होते, केवल इसमें इंस्ट्रक्शंस होते हैं। अगर प्रश्न पत्रों के सील पैकेट को एक बार खोल दिए गए तो उन्हें दोबारा सील नहीं किया जा सकेगा। सील पैकेट की विशेष पहचान भी होगी, जिससे यह पता चल सकेगा कि उसमें कोई छेड़छाड़ हुई है या नहीं। इसके बाद देखिए ये UPPCS वाला 400 के पार पहुंची कॉपियां देखने वालों की संख्या। pcs j मुख्य परीक्षा 2022 की कॉपियां देखने वाले अभ्यर्थियों की संख्या 400 से ऊपर पहुंच गई है। 5 जुलाई को यहां एक दिन में सबसे अधिक 41 अभ्यर्थी अपनी कॉपियां देखने पहुंचे। वहीं 6 जुलाई को 39 अभ्यर्थियों ने आयोग पहुंचकर अपनी कॉपियों का अवलोकन किया है। 30 जुलाई तक कमीशन आपको कॉपियां दिखा रहा है। उसके बाद देखते हैं रिजल्ट के ऊपर कि रिजल्ट आप कमीशन रिवाइज करता है या नहीं करता, क्योंकि 50 अभ्यर्थियों के जो मार्क्स हैं वो इंटरचेंज हो गए हैं, तो उससे पूरे रिजल्ट पर प्रभाव पड़ेगा।
नीट यूजी की काउंसलिंग स्थगित, तो जो अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज है नीट ने उसकी अभी काउंसलिंग स्थगित कर दी है। शनिवार से शुरू होनी थी प्रवेश प्रक्रिया, supreme court में कल होने वाली सुनवाई पर केंद्र सरकार की नजर, तो उसमें जो निर्णय आएगा फिर आगे इसमें निर्णय लिया जाएगा। शिक्षकों और कर्मचारियों की डिजिटल उपस्थिति कल से, तो डिजिटल आपका अटेंडेंस इसमें लगनी शुरू होगी। परिषदीय विद्यालयों के शिक्षकों में नाराजगी, करेंगे इसका विरोध, तो वो तो होना ही था। देखिए परिषदीय विद्यालयों में शिक्षकों कर्मचारियों की 8 जुलाई से डिजिटल या ऑनलाइन अटेंडेंस लगाने के निर्देश दिए गए हैं। इसके साथ ही इसको लेकर विरोध के स्वर भी तेज हो गए हैं। शिक्षकों ने बरसात के कारण खराब रास्ते, स्कूलों में जल भराव जैसी व्यवहारिक दिक्कत का हवाला देते हुए इसमें रियायत देने की मांग की है। साथ ही सुनवाई ना होने पर विरोध करने की बात भी की है। तो अब देखते हैं शासन क्या इस पर निर्णय निकालता है, क्योंकि रास्ते वाकई मोस्टली जो स्कूल्स होते हैं आपने देखा हो वो ग्रामीण क्षेत्रों में होते हैं और ग्रामीण क्षेत्रों में कच्चे रास्ते पर कीचड़ वगैरह की समस्या रहती है। इसके अलावा कुछ देखिए, ये आज जॉब्स के दो आर्टिकल हैं। हरियाणा लोक सेवा आयोग में 800 पद आपके आए हैं आयुर्वेदिक मेडिकल ऑफिसर के पदों पर, तो इसमें कोई अगर इंटरेस्टेड हो तो भर सकता है। इसके अलावा नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन जो मानवाधिकार आयोग होता है उसमें 41 पद हैं, रजिस्ट-, ज्वाइंट रजिस्ट्रार का, इंस्पेक्टर के और अन्य पदों पर यहाँ पर भर्ती है। इसके अलावा आईसीएफआरई में नौकरी की संभावना, ये आपका Indian council for forest research and education है, 10 पद इसमें खाली हैं जूनियर प्रोजेक्ट फेलो और फील्ड असिस्टेंट के। इसके अलावा एक और है, यहाँ पर देख सकते हैं ssc सीजीएल में योग्य अभ्यर्थी करें आवेदन, लगभग 17,727 पदों पर इस बार भर्ती निकाली है। अंतिम तिथि आपकी इसमें 24 जुलाई है। इसके अलावा बिहार स्टेट पावर कंपनी में जूनियर अकाउंट क्लर्क के पदों पर भर्ती है 300 पदों पर, ये आप देख सकते हैं। नॉर्मल ग्रेजुएशन इसमें शायद चाहिए होगा। और एनआईईपीआईडी में नौकरी लगभग 60 पद आपके इसमें है, असिस्टेंट प्रोफेसर, लेक्चरर और अन्य पदों के लिए। इसके अलावा सी टेट का एक थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है एग्जाम इसका है। सी टेट के अभ्यर्थियों के लिए 3 स्पेशल ट्रेनें, कई ट्रेनों के समय में भी रेलवे ने किया है बदलाव। सूबेदारगंज से कानपुर तक फतेहपुर मेमू का संचालन किया जाएगा। केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा का आयोजन रविवार को होगा। परीक्षार्थियों को कोई परेशानी ना हो इसके लिए रेलवे ने 3 स्पेशल ट्रेनें चलाई हैं। इन तीनों को ट्रेनों का संचालन गाजियाबाद से कानपुर, प्रयागराज के रास्ते पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन तक होगा। तो थोड़ा सा अभ्यर्थियों के लिए सहूलियत इससे हो जाएगी। तो यही आज के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स थे, बाकी और कुछ खास तो आज आर्टिकल आया नहीं, बस एक UPPCS वाला एक जो नया चेंज किया है एग्जामिनेशन में वो आया है। इसके बाद मैं अभी थोड़ी देर में पूरे हफ्ते का वीकली current affairs डालूंगा, तो उसको आप देखकर अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं। अपडेट्स अच्छे लगते हो तो प्लीज़ चैनल से जुड़े रहिए, नए थे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।